Hey guys, welcome back to my channel. Friend, I hope आप सब अच्छे से होंगे। सो, आज की मेरी जो वीडियो है उसके लिए मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए, because इससे पहले जो मैं वीडियो आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ उसमें मैंने दिखाया था एक मार्केट, लखनऊ की मार्केट मैंने आपके साथ शो किया था कि मैं कहाँ से फैब्रिक लेती हूँ। तो आज वो सारे फैब्रिक मैं आपको दिखाने वाली हूँ और मैं किस तरह से इन फैब्रिक को साड़ी में कन्वर्ट करती हूँ, किस तरह से मैं साड़ी डिज़ाइन करती हूँ, ये सब कुछ आपको आज की वीडियो में मिल जाएगा। सो अगर आपने मेरी मार्केट वाली वीडियो नहीं देखी है तो फटाफट से जाके चेकआउट करिएगा। वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी आपके लिए। अगर आप लखनऊ के हैं तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को चेक करिएगा। अगर आपको पसंद आता है तो सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आते हैं तो लाइक ज़रूर करिएगा। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट फैब्रिक मैंने ये वाला लिया है, ये जॉर्जेट फैब्रिक है। ये देखिए, ये पूरा जॉर्जेट फैब्रिक है जिसपे इस तरह का पूरा प्रिंट बना हुआ है, फ्लावर प्रिंट बने हुए हैं और आपको कहीं कहीं पे इस तरह का जरी वर्क मिल जाएगा। ये लीव्स बनी हुई हैं पूरी साड़ी में, छोटी बड़ी लीव्स इस तरह जरी से बनी हुई हैं। तो ये जो फैब्रिक है ये मुझे थोड़ा सा नया लगा था और ये मैंने फर्स्ट टाइम मार्केट में इस तरह का फैब्रिक देखा तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा और ये मुझे सिक्स मीटर थ्री हंड्रेड में मिल गया था। तो ये मैंने पूरा सिक्स मीटर लिया था क्योंकि ये कट नहीं कर रहे थे। अगर सिक्स सेवन मीटर पूरा कपड़ा रहता है तो वो कट नहीं करते हैं, तो वो पूरा ही लेना पड़ता है। तो अगर आपने मेरी मार्केट वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप ज़रूर देखिएगा, तो आपको आइडिया लग जाएगा कि वहाँ पे कैसा फैब्रिक मिलता है, किस तरह से मिलता है और किस प्राइस में मिलता है, because price की रेंज वहाँ पे बहुत ही अच्छी है। तो ये फर्स्ट मैंने फैब्रिक लिया है, ये सिक्स मीटर है। तो अब मैं देखती हूँ कि इसे मैं कैसे डिज़ाइन करती हूँ, इसका सेम ब्लाउज़ बनाती हूँ, क्या करती हूँ, ये आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेगा। तो फर्स्ट फैब्रिक मेरा ये था और ये सेकंड फैब्रिक मैंने सेम ही डिज़ाइन में लिया है, ये वाला। तो इसका कलर चेंज है, बाकी फैब्रिक और पैटर्न पूरा वही है। बहुत ही सॉफ्ट जॉर्जेट है और इस तरह का इस पर ये प्रिंट बना हुआ है। मैं आपको पूरा ओपन करके दिखाती हूँ तो आपको समझ में आएगा। ये इस तरह का फैब्रिक है, ये देखिए इस तरह का ये फैब्रिक है, बहुत ही प्यारा लग रहा है। साड़ी बनने पे बहुत ही प्यारी लगेगी। अब देखना ये है कि इसमें मैं लेस लगाती हूँ, क्या करती हूँ, ये सब आपको आगे वीडियो में देखने को मिलेगा। तो ये वाला फैब्रिक भी सेम प्राइस में मुझे मिला था थ्री हंड्रेड में। ये सिक्स मीटर नहीं है, थोड़ा सा कम है, बट दोनों मुझे थ्री हंड्रेड पे ही मिले थे। ये वाला भी थ्री हंड्रेड पे और इससे पहले वाला भी थ्री हंड्रेड पे। और मेरा नेक्स्ट फैब्रिक ये मैंने ब्रासो फैब्रिक में लिया था। ये वाला कलर भी थोड़ा सा डिफरेंट लग रहा था और ये जो ब्रासो वाला फैब्रिक होता है उस फैब्रिक पे है, ये देखिए इस तरह का। और इसमें यहाँ फ्लावर पे इस तरह का गोल्डन पूरा ये सेल्फ है, जैसे ब्रासो का जो फैब्रिक होता है वो वाला फैब्रिक है और इसमें इस तरह का गोल्डन तार सा भी है। तो ये काफ़ी अच्छी लग रही है जो इसकी साड़ी बनेगी तो बहुत ही प्यारी पार्टी वेयर साड़ी बनेगी। तो अब मुझे ये भी फैब्रिक मैंने सिक्स मीटर लिया है फाइव हंड्रेड में। ये वाला फैब्रिक मुझे फाइव हंड्रेड में पूरा सिक्स से I think six point five metre था ये वाला। तो ये मेरे को पूरा फाइव हंड्रेड में मिल गया। हंड्रेड रुपीज़ मीटर पे बता रहे थे बट मैंने फिर फाइव हंड्रेड ही दिया था। तो बार्गेनिंग तो बहुत करनी होती है। तो ये वाला फैब्रिक भी काफ़ी अच्छा लगा और ये कलर भी थोड़ा सा हटके लगा मुझे तो इसकी साड़ी अच्छी लगेगी। अब साड़ी पहले मैं साड़ी बनाऊंगी, फिर उसके बाद देखती हूँ कुछ और भी बाद में बन सकता है इसका स्कर्ट, कुर्ती इस तरह का भी बन सकता है। तो ये मेरा थर्ड फैब्रिक और फोर्थ फैब्रिक <laughs> थोड़ा सा अलग है, मतलब ये वाला फैब्रिक मुझे बहुत ही अच्छा लगा था, बट ये उनके पास फाइव मीटर नहीं था तो मैंने ये दो टुकड़े ले लिए थे, दोनों I think three three metre के दो टुकड़े हैं। तो इसको मैं अटैच कर लूँगी तो ये साड़ी बन जाएगी, या फिर मैं इसका कुछ और ड्रेस बनाऊंगी, ये आपको आगे वीडियो में देखने को मिलेगा। आप कमेंट करके बताइएगा कि इसकी मैं क्या बनाऊँ, पहले साड़ी बनाऊँ। मुझे इसका कलर बहुत अच्छा लगा और इस तरह की जो प्लेन साड़ी होती है ना वो मुझे बहुत अच्छी लगती है। इसका फैब्रिक जो ऑर्गेन्जा फैब्रिक होता है वो वाला है, सॉफ्ट ऑर्गेन्जा है, बहुत ही अच्छे से ड्रेप हो रही है ये। मैंने ऐसे ही <laughs> दोनों फैब्रिक को लगा के साड़ी पहन के देखा था तो काफ़ी अच्छा लग रहा था। तो समर सीज़न में इस तरह के कलर भी बहुत अच्छे लगते हैं और बहुत लाइट वेटेड है तो काफ़ी अच्छी लगेगी। तो देखते हैं इसको साड़ी बनाना है कि कुछ ड्रेस बनाना है। ये वाला फैब्रिक I think मुझे 200 में दोनों ये टुकड़े मिल गए थे। ये मैं मार्केट से निकलते निकलते मैंने ये वाला फैब्रिक ले लिया था, मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था। तो ये निकलते निकलते मुझे 200 में उन्होंने दे दिया था, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। नेक्स्ट मैंने लिया है ये ये वाला फैब्रिक भी काफ़ी मतलब चल रहा है। ये जो प्लेटेड वाला फैब्रिक होता है इसकी साड़ी भी बहुत चल रही है इस तरह की। इसमें ये देखिए प्लेटेड है। तो इस फैब्रिक को मैं थोड़ा सा अलग रखती हूँ because इसमें जो ये स्पार्कल दिख रहा है ये बहुत गिरता है, पूरा हाथ पे लग जाता है। तो मैं इसको पहले वॉश कर दूंगी <laughs> उसके बाद मैं साड़ी बनाऊंगी। इसका कलर मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था। ये इस तरह का नेट जैसा फैब्रिक है, ये देखिए।
ये इस तरह का फैब्रिक है। तो इसके मैचिंग का मैंने ये पेटीकोट भी ले लिया था साथ ही साथ, क्योंकि बाद में मैचिंग की बहुत प्रॉब्लम होती है। तो उनके पास पूरा मैचिंग था तो ये वाला मैंने फैब्रिक ले लिया था। तो इस तरह से इस पे ये पेटीकोट बन जाएगा और अगर मैं सेम फैब्रिक का ब्लाउज बनवाऊंगी तो ब्लाउज भी बन जाएगा, ब्लाउज की लाइनिंग भी हो जाएगी। मैंने फैब्रिक थोड़ा सा ज़्यादा लिया है। ये I think मुझे फिफ्टी रुपीज़ मीटर पे मिला था ये वाला फैब्रिक, और ये वाला फैब्रिक मुझे five point five five hundred में मिला है ये वाला फैब्रिक। तो इस तरह का ये इस टाइप की साड़ी बहुत चल रही है। तो इसको मैं पहले साड़ी बनाऊंगी, उसके बाद कुछ और बनाऊंगी। आपको पता ही है कि मैं ये सब करती रहती हूँ। तो ये प्लेन फैब्रिक है, तो इसको आप कुछ टाइम साड़ी पहन सकते हो, उसके बाद आप इसको क्रॉप टॉप स्कर्ट बना सकते हो अलग से चुन्नी लेके। तो ये वाला कलर बहुत प्यारा लग रहा था, नाइट फंक्शन में बहुत ही अच्छा लगेगा, पूरा जगमग जगमग होगा। नेक्स्ट मैं दिखाती हूँ, मैंने लिया है ये वाला फैब्रिक, ये ब्लाउज़ के लिए लिया है। तो ये काफ़ी अच्छा सा लग रहा था। ये देखिए, इसका मैं स्लीवलेस या फिर जैसा भी ब्लाउज़ बनवाऊंगी, तो ये मेरे पास सिल्वर कलर का कोई ब्लाउज़ नहीं था, तो मुझे लगा कि ये वाला फैब्रिक से मैं बनाऊंगी तो ब्लाउज़ काफ़ी अच्छा बनेगा। तो ये वाला I think ये हंड्रेड रुपीज़ मीटर पे था, तो मैंने इसे फिफ्टी रुपीज़ का लिया था ये वाला फैब्रिक, क्योंकि जो स्लीवलेस ब्लाउज़ बनाते हैं तो उसमें बहुत थोड़े में ही हो जाता है, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा फैब्रिक लिया है, बस इतना सा फैब्रिक लिया है। तो ये मेरा इसमें ब्लाउज़ रेडी हो जाएगा। तो ये थी मेरी शॉपिंग और वहाँ की मार्केट। और ये इतनी सी शॉपिंग करने के लिए वहाँ पे काफ़ी टाइम लगाना पड़ता है, because आपने अगर वो वीडियो देखी है तो देखा ही होगा वहाँ पे कितनी भीड़ रहती है, मतलब काफ़ी टाइम बाद तो वो रेट बताते हैं, उसके बाद फिर सेलेक्ट करो, फिर कट कराओ, मतलब बहुत भीड़ रहती है, बहुत मुश्किल होती है वहाँ पे फैब्रिक लेना। तो ये थी मेरी शॉपिंग, I hope आप लोगों को पसंद आएगी। और आगे बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो आने वाले हैं, because इसको मैं कैसे रेडी करूंगी, कैसे डिज़ाइन करूंगी साड़ी, तो वो सब वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो अगर अभी तक आपने मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।